नई सियासी पारी पर dinesh trivedi ने Aaj Tak से खास बातचीत की है। ऐश्वर्या पालीवाल मेरी सहयोगी ने उनसे ये जाना कि बीजेपी कैसी पार्टी है।
पूर्व राज्यसभा सदस्य Dinesh Trivedi ने आज भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली है। आपने बड़े ड्रामेटिक तरीके में राज्यसभा में खड़े होकर अपना इस्तीफा दिया था, तो क्या तब भी बातचीत चल रही थी भारतीय जनता पार्टी से?
देखिए, जो राजनीति होती है ना, वो कोई व्यवसाय नहीं होता है कि लेन देन नहीं होता है। वहाँ आपको अपने मन की बात करनी पड़ती है। और मुझे कहीं लगा कि मेरा दम घुटने की बात तो अपनी तरफ है कि मैं बोल भी सका। आज बंगाल की जनता का दम घुट रहा है, वो बोल भी नहीं सकती। जहां कुछ बोलने जाओ मारपीट, तोलाबाजी, कटमनी, वायलेंस, तो दम घुट रहा है आज बंगाल की जनता का। और बंगाल की जनता चाहती थी कि मैं छोड़ दूं या तो कुछ करूं। मैंने बहुत कोशिश की, रातों रात नहीं हुआ, बहुत कोशिश की कि कुछ बदलाव आए, मगर लाचार नहीं हुआ। तभी मुझे लगा कि या तो मैं कुछ कर सकूं टीएमसी में रहकर जनता के लिए, या मैं यहाँ छोड़ दूं, वरना सत्ता की गलियारों में रहना, आलीशान मकान, अब वो राजनीति का ही उद्देश्य होता तो बात अलग है। राजनीति का उद्देश्य वो नहीं है। सैकड़ों लोग अपनी जान देते हैं। हमारे सियाचिन में जो सोल्जर्स हैं ना, हम लोग वहाँ पंद्रह मिनट नहीं खड़े रह सकते। वो क्यों खड़ा है भैया? देश के लिए? एक कोई परिवार विशेष के लिए तो नहीं खड़ा है ना, उसके लिए पूरा देश परिवार है। आज उसी लिए हमने जो कहा, हम दिल की बात करें कि जनता का परिवार है ये भारतीय जनता पार्टी।
तो जब आप छोड़ रहे थे तब क्या कहीं ना कहीं आपके मन में था कि भारतीय जनता पार्टी जाके आप भारतीय जनता पार्टी में शामिल होंगे, या उस समय नहीं सोचा था?
भारतीय जनता पार्टी को हम आज से नहीं जानते, बहुत दिनों से जानते हैं। उनका कल्चर जानते हैं, उनका आइडियोलॉजी जानते हैं, उनका देश प्रेम जानते हैं। तो ये मत समझिए कि आज ही पता चला, वो इतिहास है और सब कुछ इतिहास के पन्नों में सब कुछ लिखा है। Dinesh Trivedi क्या-क्या कहते आ रहे हैं वो सब कुछ इतिहास में लिखा है। ये मेरे लिए अच्छा है।
क्या आप बंगाल में चुनाव लड़ेंगे अब?
अब चुनाव सिर्फ लड़ना ही एक मकसद नहीं होता है, चुनाव की एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया में हम शामिल हैं।
और क्या आप प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ दिखेंगे रैलीज के अंदर, क्या आप जाएंगे?
देखिए, हर चीज़ एक प्रक्रिया की तरफ चलता है। जनता के बीच में रहे और हर चीज़ एक डिसिप्लिन पार्टी जो तय करती है वही होता है।
एक आखिरी सवाल ये कि क्या आपको लगता है ममता बनर्जी अब की बार जीत पाएंगी बंगाल का चुनाव?
क्या आपको लगता है ममता बनर्जी जीत पाएंगी?
अब आपके सवाल में ही जवाब है।
आपको नहीं लगता?
आपके सवाल, आप नहीं तो ये सवाल नहीं करते।
तो कहीं ना कहीं Dinesh Trivedi को इस समय ये लग रहा है कि ममता बनर्जी के लिए बंगाल का चुनाव जीतना अब की बार कठिन रहेगा और उनका मानना है कि जो बंगाल की इस समय हालत है उसके मद्देनज़र टीएमसी छोड़ना ही ठीक डिसीजन था और अब वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ गए हैं। ऐश्वर्या पालीवाल Aaj Tak के लिए कैमरा पर्सन संजय कुमार के साथ।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।